हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं मुकेश Vividh Channel में आपका स्वागत करता हूं और आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। शरदकालीन मौसम प्रारंभ हो चुका है, त्योहारों का मौसम है। इस समय मिठाइयों की बहुत आवश्यकता होती है हम सभी को। उसी संदर्भ में मैं एक मिठाई बना रहा हूँ जो आप देखेंगे और क्या है वो आपको ही पहचानना है। आप ही कमेंट्स कर कर बताएंगे। अभी सामग्री में है एक कटोरी मैदा, दो चम्मच लगभग सूजी और दूध। इसको आप दृश्य में देख रहे हैं, हम सूजी को जो दो जो चम्मच दिख रही है उसी चम्मच के दो चम्मच लगभग सूजी में और दूध उतना ही डालना जिससे कि उसको फुलो सकें। तो हमने फुलोने के लिए रख दिया है। एक कटोरी मैदा डालेंगे, उसमें हम अब डालेंगे अगली सामग्री में लगभग चार चम्मच शुद्ध घी, एक छोटा चम्मच सोडा और इसको हम हाथ से हौले हौले से धीरे धीरे मिलाते जाएंगे। अब ये देखिए मिला लिया। इसको आटे की तरह नहीं गूंथना है, इसको पोला पोला गूंथना है। और जो हमने सूजी फुलोई हुई थी अब उसको भी इसमें डाल दिया है और इसको हाथ से धीरे धीरे ऐसे मसलते हुए एक दूसरे में मिला देना है। और ये देखना भुरभुरा सा देखिए मिल गया है। इसको कतई आटे की तरह बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना है और दूध से ही इसको मिलाना, पानी की कोई भी आवश्यकता नहीं है। ये देखिए तैयार हो गया है। इसको गूँथा गया, बस हल्का हल्का गूँथना है और ये सॉफ्ट होगा काफ़ी। ये हमने इसको रख दिया पाँच दस मिनट के लिए और यहाँ हमने दूसरी ओर कढ़ाई भी रख दी है। उस इसकी एक अब हम लोई बनाएंगे बढ़िया सी। आप देख रहे हैं दृश्य में, और फिर इसके आगे कैसे प्रोसेस होता है वो भी बताएंगे। आप ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आपको अच्छा लगे तो इसको अवश्य लाइक करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब भी अवश्य करें। यदि आपके कोई कमेंट्स हैं तो उनका स्वागत है। अब आप देख रहे हैं कि इस बहुत बड़ी लोई इसमें बढ़िया सी बनाई जाएगी। इसको बेला जा रहा है अच्छे से लोई बना के और ये बनकर हो गई है तैयार। अब इसको हमने एक छोटी कटोरी से कट करके बिल्कुल गोल साइज़ में बना लिया है। अब ये देखिए कट के तैयार हो गई। इसे हम कांटे चम्मच से इसको पिंच भी कर दे रहे हैं और तेल गरम हो गया देखिए इस बीच में कुकिंग ऑयल, और उसमें हमने ये सब डाल दिए हैं। अब इनको धीरे धीरे हम तलेंगे, पलट कर उलट पलट करते हुए अच्छे तरीके से इसको तल लेंगे, जो कि तैयार हो रहे हैं, आपको दृश्य में नज़र आ रहा है। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। इसको गुजरात में, दक्षिणी राजस्थान में, उत्तर प्रदेश में आदि आदि सभी जगह बहुत पसंद किया जाता है और त्योहारों पर तो अक्सर ही बनता है।
और स्वादिष्ट भी होता है। बहुत कम मेहनत और बहुत कम सामग्री में ये जल्दी ही तैयार भी हो जाती है। ये देखिए सिक गए हैं और इसको हमने अलग निकाल लिया है। इसके बाद हम ये देखिए तैयार हैं सिके हुए, आपको कलर भी नज़र आ रहा है। अब हम इसमें चाशनी बनाएंगे। एक कटोरी शक्कर डाली है, लगभग आधा से पौन कटोरी का पानी डाला है और इसकी हम चाशनी तैयार कर रहे हैं। इसको आप चाशनी हम एक तार वाली जब हो जाए तो समझिए तैयार हो गई है। जब एक तार वाली चाशनी तैयार हो जाए तो हम ये फिर से इसमें डाल देंगे सारी सामग्री जो हमने तली थी और इसको अच्छे से इसमें मिला देंगे जब तक इसके अंदर ये पूरी चली जाएगी। ये देखिए धीरे धीरे सारी चाशनी इसमें मिलती जा रही है और ये लपेटा टाइप का हो जाएगा, पूरा ऊपर तक इसमें चाशनी घुल जाएगी, मिल जाएगी। और ये देखिए सूख गई है और बिल्कुल घुलकर हो गई है तैयार। ये डिश हमने आपको नाम नहीं बताया, ये आपको बताना है। आशा करते हैं आपको अच्छी लगी होगी। अब हम वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।